आप सबको मेरी नमस्ते। Indian Desi Cooking में आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है स्वादिष्ट सा और चटपटा सा नाश्ता की रेसिपी जो हम बनाएंगे आलू और सूजी से। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैन ले लिया, कढ़ाई भी ले सकते हो। इसमें हमने डाल दिया डेढ़ कटोरी पानी। अभी हमने इसमें मिला देना नमक, तो छोटा आधा चम्मच नमक मिला दिया। साथ ही साथ एक चम्मच ना तिल मिला दिए और साथ ही साथ ये चिल्ली फ्लेक्स डाल दिए और साथ ही साथ अभी हम मिला रहे हैं जीरा एक चम्मच और साथ साथ हमने रिफाइंड ऑयल मिला दिया। तो एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ, आप दो चम्मच भी डाल सकते हो। और अभी हम मिला रहे हैं सूजी, तो जिससे पानी डाला ना हमने, उसी हमने कटोरी से ये माप करके रखी हुई है एक कटोरी सूजी। थोड़ा थोड़ा करके मिलाइए इस तरह से पानी में, इस तरीके से तीन चार बार करके ना सारी सूजी मिला दीजिए। अब इसे हमने पकाना है, जैसे हलवा बनाते हैं ना तो वैसे हो जाएगा जी, बहुत जल्दी से ही ये एकदम से गाढ़ी से हो जाएगी, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनाने में। ये देखिए सारा पानी जो सोख लिया इसने। तो बस अभी इससे ज़्यादा हमने पकाना भी नहीं है क्योंकि अभी इससे ज़्यादा पकेगी भी नहीं। तो इसको अभी हमने ना ढक के रख देना ताकि सूजी थोड़ा सॉफ्ट और फूल जाए। इस तरीके से ढक देते हैं और बाकी की तैयारी करते हैं। अभी हमने एक चम्मच बड़ा वाला तेल डाल दिया कढ़ाई में, जीरा डाल दिया और साथ ही साथ हरी मिर्च डाल दी और साथ ही साथ हमने धनिया पाउडर डाल दिया और जीरा पाउडर डाल दिया, ये हमने अमचूर डाल दिया। अभी ना हमने तैयार करनी है स्टफिंग नाश्ते के लिए आलू की। तो इसमें थोड़ी सी मैं हल्दी भी मिला रही हूँ, तो आपकी मर्ज़ी है हल्दी, अगर नहीं मिलाना चाहते तो कोई ज़रूरी भी नहीं है। अभी ये मैंने ना तीन उबले हुए आलू ले लिए, छोटे साइज़ की थे। अभी अच्छे से मैश कर लेना, चाहे तो पहले ही मैश कर लीजिए, नमक भी डाल दिया स्वाद अनुसार, चाहे पहले मैश कर लीजिए, चा-, चाहे आप इस तरह से कढ़ाई में मैश कर लीजिए इस तरीके से। अभी जो हो चुके हैं, ऊपर से ना थोड़ा सा मैंने चाट मसाला भी मिला दिया, बढ़िया जो स्वाद के लिए मिक्स कर लिया। और ऊपर से मिला देते हैं हरा धनिया, मिक्स करके ना तो ये हमारा जो स्टफिंग है वो तैयार हो चुकी है अभी। तो अभी जो सूजी रखी हुई है ना, थोड़ा सा हाथों को तेल लगा के ना सूजी को बढ़िया सा गूँथ लेना, इसे ना सॉफ्ट सा कर लेना हमने, बड़ी आसानी से ये गूँथ जाती है। इस तरह से गूँथिए से आटे की तरह।
और गूँथ के ना मैंने इस तरह से ये बड़ा सा पेड़ा तैयार कर लिया। अब इसके दो भाग कर लेने हमने। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है ये। इस तरीके से ना चकली बना लेनी मैंने बड़ी सी। अभी मैंने तेल लगा दिया। इस तरह फैला दीजिए, हाथों से थोड़ा बड़ा कर लीजिए इसे। अब इसे बेल लेते हैं रोटी की तरह, लेकिन मोटा मोटा सा बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं कर देना। इस तरीके से जितना हो सके ना उतना बेल लीजिए आप। तो इससे ज़्यादा अभी और नहीं बेलना इसे, क्योंकि ये फिर ना फट सकती है सेंटर्स में से, तो इतना काफ़ी है। तो किनारे मैं अलग कर रही हूँ क्योंकि चौरस सा बनाना है इस तरीके से। अभी सेंटर से कट कर लिया, अभी दूसरी साइड से एक और इस तरीके से मैंने तैयार कर लिया। और दूसरा जो पेड़ा रखा हुआ ना उसका भी ऐसे ही बनाना हमने। तो ये अभी एक पे हमने इस तरह से स्टफिंग रख देनी है, अच्छे से स्टफिंग को फैला दीजिए। अभी दूसरा हिस्सा उठाइए और इसको इसके ऊपर रख दीजिए। देखो इसकी इतनी इतनी मोटाई होनी चाहिए। इस तरीके से ऊपर रख दिया। ये देखिए बढ़िया सी ये तैयार हो चुकी है। अभी ना ये सिंपल सी लग रही है तो इसमें ना थोड़ी सी डिज़ाइनिंग कर दी मैंने। जो ये नाइफ़ है ना इसको उल्टा करके ना इस तरह से हल्का हल्का सा निशान लगा दीजिए तो दिखने में ना अच्छे लगेंगे। ये देखिए थोड़े से डीप कर देते हैं। तो सभी मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिए। तीन ये हैं और तीन ये वाले हैं। इतने ही हमें नाश्ता चाहिए, इतना मैंने तैयार कर लिया। अभी बहुत थोड़ा सा तेल डाला मैंने पैन में, तो हमें इन्हें डीप फ्राई वगैरह नहीं करना, सेकना है अभी। जिस तरह से ब्रेड के सैंडविच सेकते हैं ना हम, उसी तरह से। तो गैस को चाहो तो लो की ज़रूरत नहीं है, मीडियम पे भी आप सेक सकते हो। जब एक साइड हो जाए ना, इस तरह से पलटी लगा दीजिए। अभी दूसरी साइड भी सेक लीजिए। दोनों साइड हमने बढ़िया से सेक लिए। ऊपर से ना ये बहुत ही क्रिस्पी सा नाश्ता बनता दोनों तरफ से, तो अंदर से आलू भरे हुए हैं, बहुत ही स्वादिष्ट ये रेसिपी लगती है। तो आप भी ना ज़रूर ट्राई करें। एक तो बनाना आसान है और दूसरा बहुत ही स्वादिष्ट है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे ना तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।